हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? गर्मी इस बार बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो आज मुझे घर में सबने बोला कि ऐसा नाश्ता बनाओ जो चटपटा और टेस्टी तो हो ही, साथ में ऑयल बिल्कुल भी ना हो। तो मैंने बनाया आज ये बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता, जिसे आपने एक बार बनाया तो आप बार बार ज़रूर बनाएँगे। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं recipe को। बहुत ही मतलब ये समझिए कि ज़ीरो oil में बना हुआ नाश्ता है, जो बहुत ही झटपट भी बनता है, साथ में टेस्टी बहुत लगता है। Recipe पसंद आए तो शेयर लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस नाश्ते को। तो इसके लिए मैंने ले ली आधा कप सूजी, मोटी बारीक जैसी हो वैसी ले सकते हैं। मेरे पास थोड़ी मोटी सूजी थी तो मैंने थोड़ा इसको एक मिक्सी के जार में डाल लिया। अब इसमें डाली उसकी भी हाफ मैंने दही, थोड़ा सा मैं पानी ऐड कर दूँगी। एक छोटा चम्मच मैंने इसमें oil का डाल दिया है जिससे एक सॉफ्टनेस आए और बिल्कुल थोड़ा सा नमक। और अब इन सारी चीज़ों को ब्लेंड कर लें। तो देखिए हमारा जो पेस्ट था काफ़ी अच्छा हो चुका है, सूजी भी अच्छे से एकदम स्मूथ हो गई है। बस अब इसे आप ट्रांसफ़र कर लें एक बाउल में और उसके बाद आप इसे थोड़ी सी देर छोड़ दें, क्योंकि सूजी क्या होती है जब हम इसे थोड़ी देर रेस्ट के लिए रखते हैं तो ये फूल जाती है। तो बस अब आप इसे 10 मिनट छोड़ दें। इतनी देर में हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिए ये 4-5 छोटे आलू। मेरे पास छोटे साइज़ के थे तो मैंने 4-5 ले लिए। बड़ा साइज़ का आलू हो आपके पास तो 2 काफ़ी हैं। मैंने अच्छे से इन्हें मैश कर लिया। अब हम इसमें पसंद के हिसाब से मसाले डाल देंगे। तो थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा, आधा चम्मच चाट का मसाला, 2 से 3 कटी हुई हरी मिर्चें। और मेरे पास धनिया ख़त्म हो गया था तो मैंने बारीक बारीक करके ढेर सारा karipatta डाल दिया है कट करके इसमें, और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लें। तो ये देखिए हमारी stuffing जो है तैयार हो जाएगी। आलू के लिए आप एक चीज़ का ध्यान करें कि आप किसी भी डिश के लिए इस तरीके से stuffing बनाने के लिए आलू बॉईल करें तो आप हमेशा आलू को 3 से 4 घंटे पहले उबाल दें। उससे क्या होगा, जो आलू की stuffing है वो बिल्कुल सूखी बनेगी, एकदम भी गीली नहीं होगी। तो देखिए हमारी stuffing भी तैयार हो चुकी है। मसाले अपने पसंद के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं जो आज आपको नाश्ता बनाने वाली हूँ ये बिल्कुल बिना झंझट वाला होगा, मतलब बहुत ही फटाफट आप इसे बना लेंगे। तो अब इस stuffing में से मैंने थोड़ा-थोड़ा पोर्शन ले लिया और इस तरीके से छोटी-छोटी सी टिक्कियाँ बना ली। कई लोग इस आलू की जो stuffing है उसको फ्राई भी कर लेते हैं, लेकिन मैं आज ज़्यादा झंझट आपको नहीं बताने वाली हूँ, तो इसलिए जस्ट मैंने बस ऐसे ही आलू में मसाले मिक्स किए हैं। ये भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए इस तरीके से हमारी टिक्कियाँ रेडी हो गई। अब जो हमारा सूजी वाला मिक्स था वो काफ़ी अच्छे से फूल चुका है 10-15 मिनट में। बस अब आपको करना क्या है, इसमें आधा छोटा चम्मच इनो डाल दें या एक चुटकी बेकिंग सोडा डाल दें और बस इसके बाद जो आपका ये मिक्स है ये रेडी हो जाएगा। फिर आपको इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, तुरंत ही आपको अपना नाश्ता बना देना है। देखिए इनो डालते ही ये कितना फ्लफी और हल्का हो चुका है।
तो अब इस नाश्ते को बनाने के लिए मैं ले लूँगी छोटी छोटी सी कटोरियाँ। तो मैंने इस तरीके की छोटी छोटी कटोरियाँ ले ली और इन्हें oil से ग्रीस कर लिया, जिससे नाश्ता जब पककर तैयार हो तो बहुत आसानी से निकल पाए। तो अब आपको करना क्या है, कटोरी की तली में थोड़ा थोड़ा सा मिक्स इस तरीके से आपको डालना है। स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा सा आप तली में डालें। मैं आपको बताने वाली हूँ ये बहुत ही टेस्टी बर्गर जो एकदम अलग तरीके से बनेंगे। अब इसमें एक टमाटर का पीस रख दिया मैंने, चाहे तो अगर प्याज खाते हैं तो प्याज का भी एक गोल स्लाइस रख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने टमाटर रख दिया है। अब इसके ऊपर जो मैंने आलू की टिक्की बनाई थी वो मैंने रख दी है और इसके बाद ऊपर से मैं जो बचा हुआ मिक्स है उससे इसे कवर कर दूंगी। लेकिन ध्यान रखना है कि आपको कटोरी को पूरा फिल नहीं करना है, बस हल्का सा मिक्स डालें, बस ये कवर हो जाए, दिखाई ना दे, उतना ही मिक्स आपको डालना है। तो देखिए मैंने थ्री फोर्थ में इस कटोरी को भर लिया है, मतलब बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरा है। जितना मिक्स मैंने आपको बताया इसमें हमारी करीब छः कटोरियाँ बनकर तैयार हो जाएंगी। तो अब मैंने एक कढ़ाई में पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था, उसके ऊपर रख दी मैंने एक जाली और जाली के ऊपर मैं इन कटोरियों को स्टीम होने के लिए रख दूंगी। एक बारी में जितनी कटोरियाँ आपकी आ जाए आप उन्हें रख दें। तो देखिए इसमें करीब पाँच कटोरियाँ एक साथ आ जाएंगी और बस अब इसे ढककर आप करीब पंद्रह मिनट स्टीम होने दें लो टू मीडियम फ्लेम पर। पंद्रह मिनट बाद आप चेक करें तो देखिए हमारे जो बर्गर है अच्छे से फूल चुके हैं। कोई चाकू या नाइफ़ डालकर देखें, अगर बिना चिपके निकल आए तो समझिए पककर तैयार हैं। तो अब इन्हें निकाल लें और ठंडा होने दें और थोड़ा ठंडा होने के बाद किनारों से बस हल्का सा चाकू से स्क्रैप करें। वैसे तो हमने इसमें oil से ग्रीस कर दिया था और बस हाथों पर इस तरीके से हल्का सा थपथपाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल आएंगे। तो ये देखिए हमारे सॉफ्ट से टेस्टी सूजी के बर्गर तैयार हैं। तो आप देख सकते हैं कि अंदर से भी कितने सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं। तो लीजिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। आपको कट करने से ही पता चल जाएगा कि ये अंदर तक कितने सॉफ्ट, फ्लफी और स्पॉन्जी बने हैं। तो लीजिए हमारे टेस्टी से स्पॉन्जी बर्गर तैयार हैं। आप इन्हें और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो हल्का सा राई karipatta में आप इसका तड़का लगा सकते हैं, लेकिन मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी जीरो oil वाला नाश्ता, तो मैंने इन्हें ऐसे ही धनिया पुदीने की चटनी के साथ सर्व किया है। तो अगर आपको मेरा ये तरीका यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें इस टेस्टी से नाश्ते को। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।